राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय छः Aatma Sanyama Yogo का श्लोक बारह संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण त में अमिक्स करेंगे। त त्र पे ऐ की मात्रा, इसलिए त्रयी का ग्र, ग्र का अर्थ हुआ ग आधा और र पूरा, जी आर ए। शब्द पूरा होने के बाद ग्र पे अनुस्वार आधा म, तत्रैकाग्रम। म न दोनों अक्षर पूरे हैं, दोनों में अ मिक्स करेंगे। मन, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, मनः। क्री क आधा, क के और नीचे री की मात्रा है क्री, के आर आई आधा त वा पूरे के साथ कृत्वा। पहला चरण फिर से, तत्रैकाग्रम मनः कृत्वा। आगे यत, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे। यत, ची के साथ में आधा त चित, चित नहीं करना, ची बड़ा है, चित, ते के सॉरी ची की मात्रा छोटी है तो लंबा नहीं खींचना, चित। ते मात्रा के अंदर आधा न है, ते के साथ आधा न पढ़ेंगे तेन। द्र, द्र का अर्थ हुआ द आधा और र पूरा। द्र पे ई की मात्रा द्री, य में अ मिक्स करेंगे तेन्द्रिय। क्री, क्र जैसे द्री है वैसे क्री बनेगा। पहले क्र देखेंगे, क्र का अर्थ क्या हुआ, क आधा और र पूरा, के आर ए। क्र पे ई की मात्रा लग गई तो के आर आई। क्री और य में अ मिक्स करेंगे क्रिय, य में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, क्रिय। सेकंड चरण फिर से, यत चित्तेन्द्रिय क्रिय। पहला और दूसरा चरण साथ में करेंगे। तत्रैकाग्रं मनः कृत्वा यत चित्तेन्द्रिय क्रियः। तीसरा चरण उप, प में अ मिक्स किया उप, वी के साथ आधा श विश या स में अ मिक्स करेंगे विषयासने। यू के बाद में य है, य युन, ये यू के साथ य जोड़ा युन, फिर आधा ज या पूरे के साथ आधा द, युन जात। तीसरा चरण फिर से उपविश्यासने युंजात। चौथा चरण योग, ग में अ मिक्स करेंगे योग, माँ के साथ आधा तमात म में अ मिक्स करेंगे मात्म, वी शु के साथ आधा द विशुद्ध और ध से धनुष में अ मिक्स किया विशुद्धये। चौथा चरण फिर से योगमात्मा विशुद्धये। तीसरा और चौथा चरण फिर से उपविश्यासने युञ्जात्।
योगमात्मविशुद्धये। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। तत्रैकाग्रं मनः कृत्वा यत चित्तेन्द्रियक्रियः उपविश्यासने युञ्जात् योगमात्मविशुद्धये। एक बार फिर से। तत्रैकाग्रं मनः कृत्वा यत चित्तेन्द्रियक्रियः उपविश्यासने युञ्जात् योगमात्मविशुद्धये। आप इस श्लोक का अर्थ देखेंगे। कल हमने देखा था कि आसन जो है वो लगा के भगवान जो ध्यान योग है ना उसके बारे में वर्णन कर रहे थे कि शुद्ध स्थान में जिसके ऊपर कुशा, मृगशाला और वस्त्र बिछा हुआ है, जो आसन न बहुत ऊंचा है न बहुत नीचा है, ऐसे आसन पर स्वयं को स्थिर करके। उसके बाद में आज का श्लोक क्या हुआ? तत्रई, तत्रई यानी तत्र, तत्रैकाग्रम, इसमें दो शब्द हैं, तत्र धन एकाग्रम। तत्र यानी वहाँ, एकाग्रम यानी एकाग्र करके, किसको? मनः मन को, कृत्वा करके, यत चित्तेन्द्रिय क्रिय। देखो यत चित्तेन्द्रिय, तो यह चित्त और इंद्रिय और क्रिय, मतलब चित्त और इंद्रियों की जो क्रियाएं हैं उनको यत करके यानी वश में रखते हुए, उप यत चित्तेन्द्रिय क्रिया उपविश्यासने, इसमें दो शब्द होंगे, उपविश्य धन आसने, उपविश्य यानी बैठकर, आसने यानी आसन पर, युंजात उपविश्यासने युंजात, युंजात उपविश्यासने युंजात, अभ्यास करें युंजात का, यो युंजात, आगे क्या था, योगमात्मा विशुद्धये, योग योगमात्मा, इसमें म में जो है म का आधा म अपन योग के साथ लेंगे, योगम, और एक शब्द बन जाएगा म में जो आ की मात्रा उससे आत्मविशुद्धये। आत्मविशुद्धये यानी अंतःकरण की शुद्धि के लिए, अपनी शुद्धि के लिए, और अपना मतलब अंतःकरण की शुद्धि के लिए, और योगम यानी साधना का, और युंजात यानी अभ्यास करें, अपन ने देख ही लिया है। तो इस तरह से क्या अर्थ निकला कि उस मतलब कौन सा वाला जो अपन ने आसन के बारे में कल बात की थी कि जिस पे कुशा, मृगशाला और वस्त्र बिछा हुआ है, जो न बहुत ऊंचा है न बहुत नीचा है, उस स्थान पर, उस आसन पर बैठकर चित्त और इंद्रियों की क्रियाओं को वश में रखते हुए मन को एकाग्र करके अंतःकरण की शुद्धि के लिए साधना का योग, कौन सा योग बात कर रहे हैं यहाँ पे, ध्यान योग, उसका अभ्यास करें। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।